ये चीजें करनी है, अप्लाई करनी है हर एक इंसान को जो neet 2025 में सिलेक्शन चाहता है, अच्छी रैंक चाहता है और अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में जाना चाहता है। तीन चीजों के बारे में बेहद पॉजिटिव रहना पड़ेगा। वो तीन चीज बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। यस, अगर आप उनके बारे में नेगेटिव हो गए या उनके बारे में सही से नहीं सोच पाए तो फिर आप मेहनत नहीं कर पाओगे। एक्टिव लर्निंग होनी चाहिए, मतलब जब आप पढ़ रहे हो तो 100% कंसंट्रेट होके पढ़ाई करनी है। पूरी की पूरी एनसीईआरटी माता को हम इसमें क्या करने वाले हैं, कवर करने वाले हैं। पूरा का पूरा neet का सिलेबस भी कवर करने वाले हैं। किसमें? इस लाइव लेक्चर में। हेलो बच्चों, नमस्कार, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे और बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। दोस्तों, हम सभी के सामने ये एक बहुत बड़ा सा चैलेंज आ रहा होगा कि यार हम सभी को neet 2025 को क्रैक करना है, तो उस neet 2025 को क्रैक करने के लिए हमारी पूरी साल की प्लानिंग कैसे होनी चाहिए, कैसे हम ZOOLOGY सब्जेक्ट में फुल मार्क्स लेके आए, कैसे उसकी बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करें। तो आज का ये सेशन उन सभी बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है जिनको neet 2025 को एक अच्छी रैंक के साथ क्रैक करना है और अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में पहुंचना है। ऐसे बच्चे जिनको बायोलॉजी में फुल स्कोर करना है, ZOOLOGY के हर एक पोर्शन को बहुत अच्छे से समझना है, उसमें फुल स्कोर करना है, उन सभी बच्चों के लिए आज का सेशन बेहद इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब बात यह थी कि सर अगर हमें neet 2025 को क्रैक करना है तो पूरे साल की प्लानिंग क्या होनी चाहिए, हमें किस हिसाब से काम करना चाहिए, हमारी एंड से क्या रेस्पेक्टिव एफर्ट्स जाना चाहिए। चलिए मैं वन बाय वन करके बात करता हूं। दोस्तों, अगर हमें neet 2025 को क्रैक करना है तो सबसे पहले हम बात कर रहे हैं कि यहां पे हम बात कर रहे हैं neet 2025 neet के बारे में। बच्चे, ऐसे बच्चे जिनका गोल 2025 की neet को क्रैक करना है, सबसे पहली चीज जो हर एक बच्चे के दिल और दिमाग में रहनी चाहिए वो रहनी चाहिए पॉजिटिव एटीट्यूड। सबसे पहली चीज जो हर एक बच्चे के दिल और दिमाग में रहनी चाहिए दोस्त, वो मेरे पास है पॉजिटिव एटीट्यूड। सवाल था सर हमें किस चीज के बारे में पॉजिटिव एटीट्यूड रखना है? दोस्तों, सभी बच्चों को तीन चीजों के बारे में बेहद पॉजिटिव रहना पड़ेगा। वो तीन चीज बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। यस, अगर आप उनके बारे में नेगेटिव हो गए या उनके बारे में सही से नहीं सोच पाए तो फिर आप मेहनत नहीं कर पाओगे। वो तीन चीज कौन सी है?
सबसे पहले आपको पॉजिटिव रहना है वो अपने गोल के लिए, अपने गोल के लिए। भैया आपका गोल क्या था? आपका गोल था कि आपको neet 2025 को क्रैक करके अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में जाना है। तो सबसे पहले तुमने ये डिसाइड करना होगा कि जो गोल तुमने चुना है वो दुनिया का सबसे बेहतरीन गोल है, और अगर तुमने उस गोल को प्राप्त कर लिया तो तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी, तुम एक जिंदगी में मुकाम हासिल कर लोगे। जब तुम्हारे दिमाग में ये बात आएगी तो ये वो एक किक था, ये एक पुश देगा, ये तुम्हें मजबूर करेगा कि तुम मेहनत करो, क्योंकि तुम्हें पता है कि तुमने दुनिया का बहुत बेहतरीन गोल चुना है और उस गोल को प्राप्त करने के बाद आप अपनी जिंदगी में कुछ बेहतरीन प्राप्त करेंगे और आपकी जिंदगी में एक बहुत बड़ा परिवर्तन आएगा। ये वो चीज थी जो तुम्हें मेहनत करने के लिए मजबूर करेगी। दूसरी चीज, दूसरी चीज आपको पॉजिटिव रहना है फॉर योरसेल्फ। आपको खुद के बारे में पॉजिटिव रहना है। खुद के बारे में पॉजिटिव का मतलब, भाई तुमने गोल तो चुन लिया कि दुनिया का सबसे बेहतरीन गोल है, अब तुम्हारे दिमाग में यह बात आनी चाहिए कि जो गोल मैंने चुना है वो दुनिया का सबसे बेहतरीन गोल है और वो गोल मेरे लिए एकदम परफेक्ट है। मतलब भगवान ने मुझे बनाया है, मुझ में इतनी काबिलियत दी है, मेरे में इतनी कैपेबिलिटी है कि इस गोल को मैं आसानी से अचीव कर सकता हूं। तुम्हें खुद पे भरोसा रखना है, खुद के बारे में पॉजिटिव रहना है कि भैया ये गोल प्राप्त करना मेरे लिए मुश्किल काम नहीं है। एक भी बार दिमाग में यह विचार नहीं आना चाहिए कि मुझसे ना हो पाएगा। यह बात एक भी बार दिमाग में नहीं आना चाहिए। अगर यह बात दिमाग में आई तो कॉन्फिडेंस लेवल गिर जाएगा, फिर हम चाह कर भी गोल को प्राप्त नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमें खुद पर ही भरोसा नहीं। तो कोई भी गोल प्राप्त करने के लिए, कोई भी जंग जीतने के लिए इंसान का खुद पे भरोसा रहना बेहद जरूरी है। चले, तीसरी चीज आपको पॉजिटिव रहना है फॉर योर टीचर्स। आपको अपने टीचर्स के प्रति भी पॉजिटिव रहना है। यह मानना है कि भैया मुझे neet 2025 को क्रैक करना है, उसमें एक अच्छी रैंक प्राप्त करनी है, मुझे मेरे ड्रीम मेडिकल कॉलेज में जाना है। तो जो टीचर मुझे पढ़ा रहे हैं, जो रेस्पेक्टेड फैकल्टीज मुझे पढ़ा रही है, वो दुनिया की सबसे बेहतरीन टीचर और फैकल्टीज में से एक है। उनसे पढ़ के जरूर मैं मेरे सपने साकार करूंगा, अपने परिवार के सपने साकार करूंगा, अपना गोल प्राप्त करूंगा। मतलब बात ऐसी ही हो गई कि आपने ये देख लिया कि आप एक महान योद्धा हो, तो आपको ये भी विश्वास रखना पड़ेगा कि आप जिस जंग में, जिस जंग में लड़ने जा रहे हो, उस जंग में जो हथियार आपके पास है वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी के हथियार है। तो एग्जैक्टली में आपके टीचर्स है वो आपके हथियार है, हथियार है जो आपको इस जंग में जीतने में बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो योद्धा कितना भी बड़ा रहे, अगर उसके हथियार बहुत अच्छे नहीं रहेंगे तो भी भाई साहब दिक्कत खड़ी हो सकती है। तो ये मान लेना जैसे एक योद्धा के लिए जंग में हथियार बहुत वैल्यू रखते हैं, इसी तरह एक स्टूडेंट के लिए उसका गोल अचीव करने में उसके टीचर्स बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। टीचर्स का गाइडेंस, टीचर्स का गाइडेंस, स्टूडेंट को अपनी एनर्जी को कैसे यूज करना है, ये सारी चीजें कौन सिखाएगा? ये टीचर्स ही सिखाएगा। तो आपको अपने टीचर्स पे भी भरोसा रहना बेहद जरूरी है कि ऐसा इंसान है आपका टीचर जो आपकी खूबियों को बहुत अच्छे से जानेगा, उसे पता है कि आपकी एनर्जी को कैसे उपयोग में लेना है ताकि आपका सबसे बेहतरीन हंड्रेड परसेंट बाहर निकल के आए और आप neet के एग्जाम को आसानी से क्रैक कर सको। तो ये भरोसा रखना है आपको कि जो टीचर आपको पढ़ा रहे हैं वो दुनिया के बेहतरीन टीचर हैं, वो आपकी एनर्जी को, आपकी कैपेबिलिटीज को, आपके पोटेंशियल को सही दिशा में यूज करेंगे, जिससे आपका हंड्रेड परसेंट निकल के बाहर आएगा और आप अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में पहुंचोगे, अपना गोल अचीव करोगे। ये बात याद रखनी है। बोला सर ठीक है, और क्या करना है बेटा? और एक बहुत जरूरी चीज, पॉजिटिव रहने के साथ साथ हमको मेहनत भी करनी पड़ेगी, पढ़ाई भी करनी पड़ेगी, क्योंकि बिना पढ़ाई के तो कुछ होना नहीं है। अब पढ़ाई करनी पड़ेगी और उस पढ़ाई में क्या होनी चाहिए? कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। पढ़ाई में क्या होनी चाहिए भैया? कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। मतलब हर एक स्टूडेंट को बड़ा सीरियस होकर बड़े अच्छे से एक पॉजिटिव एटमॉस्फेयर के साथ पढ़ाई करनी है। हमने बोला पर डे लगभग सिक्स आवर्स आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी, बिल्कुल सिंसियर होके पढ़ाई करनी पड़ेगी, नियमित रूप से पढ़ाई करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं हुआ कि वीक में दो दिन तो छह घंटे पढ़ लिए और उसके बाद सब हवा हवा है, काम नहीं चलेगा। बिल्कुल वेल शेड्यूल्ड होके आपको छह घंटे रेगुलर पढ़ाई करनी पड़ेगी, तभी आप अपने सपने साकार कर पाएंगे, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ neet का एग्जाम दे पाएंगे। यस, और क्या था भैया, छह घंटे पढ़ाई भी करोगे लेकिन एक बात का ध्यान रखना है। बोला क्या भैया, छह घंटे आपको किताब लेके बैठना नहीं है कि आप कह दो सर मैं डेली छह घंटे पढ़ता हूं, किताब लेके जबरदस्ती बैठे हो, उसका कोई सेंस नहीं बतना बनता। आपको छह घंटे पढ़ाई करनी है लेकिन उसमें होनी चाहिए इफेक्टिव लर्निंग। उसमें क्या होनी चाहिए भैया? इफेक्टिव लर्निंग। सवाल था सर इफेक्टिव लर्निंग का मतलब क्या था? बेटा अपने पास दो बच्चे हैं, एक बच्चा तो ऐसा है जो डेली छह घंटे किताब लेके बैठा है, लेकिन छह घंटे में वो बड़ी मुश्किल से चार पेज पढ़ पाया, चार पेज पढ़ पाया, उसको यह भी नहीं पता कि पहले पेज में क्या पढ़ा था। भैया ऐसे छह घंटे किताब लेके बैठने का कोई सेंस नहीं बनता है। उसे अच्छा तो होता कि आप दो ही घंटे पढ़ते, वो पढ़ते तो पूरी ईमानदारी के साथ ना, हाँ कि ना। तो कहने का मतलब है कि मैं ये नहीं कह रहा कि छह घंटे आपको किताब लेके बैठ गए तो इसका मतलब ये हो गया कि आप छह घंटे पढ़ गए। अरे पूरे सिंसियर होके पढ़ना है, दो घंटे पढ़े फिर पढ़ने का मूड नहीं है, आराम से बुक को रख दीजिए, घंटे आध घंटे का गैप देके दोबारा से पढ़ना शुरू कर दीजिए। आपकी इफेक्टिव लर्निंग होनी चाहिए, मतलब जब आप पढ़ रहे हो तो 100% कंसंट्रेट होके पढ़ाई करनी है, दाएं बाएं माइंड को डाइवर्ट नहीं कर रहा। मतलब, मतलब जब आप पढ़ रहे हो तो जो चीजें पढ़ रहे हो वो समझ में आनी चाहिए, वो लर्न होनी चाहिए, तब तो उसका कोई मतलब हुआ। अगर आप जबरदस्ती छह घंटे किताब लेके बैठे रहे तो हमने बोला वो कोई इफेक्टिव लर्निंग नहीं थी, वो मात्र टाइम पास था। एग्जैक्टली आप किताब लेके बैठे थे तो आपकी वहां पे फिजिकली प्रेजेंस थी, मेंटली प्रेजेंस नहीं थी। जबकि इफेक्टिव लर्निंग आपको करनी है तो उसमें आपको फिजिकली और मेंटली प्रेजेंट रह के पूरी जिम्मेदारी के साथ पढ़ाई करनी पड़ेगी। और क्या करना है, अंतिम काम जो कि बेहद जरूरी है, बेहद जरूरी है, वो क्या है? वो अपने पास है डायरेक्शनल एफर्ट। Directional efforts. बोला सर इस डायरेक्शनल एफर्ट्स का क्या मतलब है? यार हमने बोला कि मान लीजिए बच्चा जो है ये इस बात को मान रहा है कि सर मैं डेली छह घंटे पढ़ता हूं और छह घंटे इफेक्टिव लर्निंग है, उस छह घंटे में जो पढ़ता हूं पूरी ईमानदारी के साथ पढ़ता हूं, पूरी ईमानदारी के साथ फुल्ली फुल्ली कंसंट्रेट होके पढ़ता हूं, मुझे सब लर्न होता है, सब समझ आता है। अब एक चीज का और ध्यान रखना है, क्या? जब आप कोई टॉपिक पढ़ रहे होते हैं तो बेटा एक बार आप उसके बारे में आइडिया तो रख ले कैसे आइडिया रख ले? ये देखे कि भैया प्रीवियस ईयर में इस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आए हैं, इस टॉपिक का मेरे neet के एग्जाम में कितना वेटेज है। मान लीजिए आप छह घंटे पढ़ रहे हैं, लगातार डेली पढ़ रहे हैं, जिस टॉपिक के पीछे आप इतनी शिद्दत से मेहनत कर रहे हैं, पता चला पिछले पांच साल में neet में एक भी सवाल ही नहीं पूछा गया। या ऐसा हुआ कि भाई साहब आप डेली मेहनत कर रहे हैं, पूरे पांच साल में केवल एक ही बार सवाल आया, वो भी एक आया। तो भाई साहब ये तो क्या रहा कि आपने पूरी ईमानदारी से मेहनत की, फुली डेडिकेटेड होके पढ़े, रेस्पेक्टिव एफर्ट्स दिए, इफेक्टिव लर्निंग थी, फुली डेडिकेशन था, लेकिन भाई साहब उस डेडिकेशन के बाद भी आपको मिला क्या? इतनी मेहनत के बाद भी हो सकता है neet में क्वेश्चन नहीं आए, या हो सकता है आए तो बड़ी मुश्किल से कोई एक सवाल आए। तो आपको डायरेक्शनल वर्क करना है, मतलब जो भी टॉपिक आप पढ़ना चाह रहे हैं तो उसमें पहले यह देखना है कि neet के एग्जाम में उसका वेटेज क्या है। मान लीजिए आपके पास एक ऐसा टॉपिक है जिससे पिछले चार पांच साल में हर साल चार पांच क्वेश्चन आ रहे हैं, तो आपका टाइम जो था वो ज्यादा से ज्यादा टाइम ऐसे टॉपिक में जाना चाहिए ना जिसकी वेटेज ज्यादा है। तो कहने का मतलब इफेक्टिव लर्निंग करनी है, वो भी डायरेक्शनल एफर्ट्स के साथ कि आपके रिस्पेक्टिव एफर्ट्स की डायरेक्शन एकदम सही है। आप उन टॉपिक पे जी जान लगा के मेहनत कर रहे हो जिनकी वजह से neet का रैंक प्रभावित होता है, जो neet के एग्जाम में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, उन टॉपिक को प्रायोरिटी बेस पे पढ़ना है। इसलिए मैंने बोला कि आपके रेस्पेक्टिव एफर्ट्स डायरेक्शनल होने चाहिए, ये ऐसे एफर्ट्स होने चाहिए जिनकी वजह से आप अपने मंजिल की तरफ बढ़ो, मंजिल की दिशा में बढ़ो। अगर आप रेस्पेक्टिव एफर्ट्स दे रहे हो और आप अपनी मंजिल की दिशा में नहीं बढ़ पाओगे तो भैया दिक्कत हो जाएगी। ठीक है, तो ध्यान रखना, इफेक्टिव लर्निंग तो करनी है, लेकिन किसके साथ? डायरेक्शनल एफर्ट्स होने चाहिए। जो मेहनत कर रहे हो वो मेहनत उस दिशा में होनी चाहिए ताकि आप अपने गोल के नजदीक जाओ, उसकी वजह से neet के एग्जाम में आपको बहुत अच्छा बेनिफिट मिले। इस बात का भी ध्यान रखना है। तो ये चीजें करनी है, अप्लाई करनी है हर एक इंसान को जो neet 2025 में सिलेक्शन चाहता है, अच्छी रैंक चाहता है और अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में जाना चाहता है। अब बात थी कि सर ये तो चीजें हमें अप्लाई करनी है, अब एक बात और बताओ कि अब हम यहां पे डायरेक्शनल वर्क कर लेंगे, लेकिन आप लोगों की तरफ से क्या सपोर्ट रहेगा? हम zoology को कैसे पढ़ें, हम बायोलॉजी को कैसे पढ़ें, कैसे उसमें बहुत अच्छे मार्क्स आ पाएंगे? तो बड़े ध्यान से देखना।
बच्चे, अब बारी आई कि हम zoology को कैसे पढ़े, बायोलॉजी को कैसे पढ़े। बच्चे, यहां पे अगर बात करें कि पढ़ाई कैसे करनी है, तो पढ़ाई करने के लिए सबसे पहले मैं बताऊं कि हम क्या करने वाले हैं। हम लोग आप लोगों की लाइव क्लास लेने वाले हैं। हमने बोला आपकी होगी लाइव लेक्चर, ये आपका लाइव लेक्चर है, या आपके पास कोई होगा रिकॉर्डेड लेक्चर। हमने बोला कि सबसे पहले आप क्लास में क्या लोगे, लाइव लेक्चर ले रहे हो या रिकॉर्डेड लेक्चर ले रहे हो, जो भी लेक्चर ले रहे हो उस लेक्चर को फुल्ली कंसंट्रेट होके देखना है, उस लेक्चर को फुल्ली कंसंट्रेट होके देखना है। तो सबसे पहली बात यह होनी चाहिए कि जब भी आपका लेक्चर चल रहा हो तो इस लेक्चर में आप 100% कंसंट्रेट होके काम करें, फुल्ली कंसंट्रेशन के साथ अपना लेक्चर देखें। जब आप फुल्ली कंसंट्रेशन के साथ लेक्चर देखोगे तो मोस्टली कंसेप्ट जो थे, मोस्टली चीजें जो थी वो क्लास में ही आपको क्या हो जाएगी बेटा, लर्न हो जाएगी। मोस्टली चीजें क्लास में क्या हो जाएगी, लर्न हो जाएगी। चले, अब ये जो लाइव लेक्चर जो था, इस लाइव लेक्चर में हम पूरी की पूरी एनसीईआरटी को कवर करेंगे। neet में जो भी सिलेबस आएगा उस पूरे के पूरे सिलेबस को भी कवर करेंगे। मतलब इस लाइव लेक्चर से ही हम ये मान रहे हैं कि एनसीईआरटी माता माता जो है वो पूरी की पूरी क्या हो जाएगी, कवर हो जाएगी। कहने का मतलब यह था कि ऐसे बच्चे जो बोर्ड के एग्जाम में भी लिखने वाले हैं उनको भी डरने की जरूरत नहीं है। पूरी की पूरी एनसीईआरटी माता को हम इसमें क्या करने वाले हैं, कवर करने वाले हैं। पूरा का पूरा neet का सिलेबस भी कवर करने वाले हैं। किसमें, इस लाइव लेक्चर में। और आपको पता है कि हमारी बायोलॉजी में तो भाई सब एनसीईआरटी माता से बाहर कुछ आता ही नहीं है। आप पिछले पांच साल के पेपर उठा के देख लीजिए, एनसीईआरटी माता से बाहर कुछ नहीं है। तो बायोलॉजी में तो एनसीईआरटी माता जिंदाबाद है, जिंदाबाद थी और जिंदाबाद रहेगी। दाएं बाएं के किसी भी चक्कर में ना पड़े, फालतू की चीजों के चक्कर में ना पड़े, फालतू का ज्ञान लेने के चक्कर में ना पड़े। अभी तो तुम्हारा उद्देश्य केवल इतना होना चाहिए कि एनसीईआरटी माता का ईच एंड एवरी कंसेप्ट तुम्हारे दिमाग में छप जाना चाहिए और neet का एग्जाम क्रैक करो, टॉप रैंक फोड़ो। बाकी का पूरा का पूरा ज्ञान एमबीबीएस करते टाइम ले लेना, पीजी करते टाइम ले लेना, सुपर स्पेशलाइजेशन के टाइम पे ले लेना। बेटा वो पूरी की पूरी जर्नी एक्सेसिव ज्ञान ही बटोरने की है। यहां पे तो केवल उतना ज्ञान इकट्ठा करना है ताकि आप neet में बहुत अच्छी रैंक फोड़ दो और अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में चले जाओ।
चले, अब हम आपको लाइव और रिकॉर्डेड लेक्चर देंगे, फुल्ली कंसंट्रेट होके पढ़ोगे, उसमें पूरी की पूरी एनसीईआरटी माता को कवर कराया जाएगा, बिल्कुल टेंशन फ्री होना। और क्या काम करेंगे भैया, उसके बाद हम क्या काम करेंगे, हमने बोला जो रेस्पेक्टेड फैकल्टी आपको नोट्स प्रोवाइड करेगी, जी हां, जो नोट्स प्रोवाइड करेगी, आप याद रखना कि कई सारी चीजें ऐसी भी होगी जो नोट्स में क्लास में थी, दिमाग में उतर गई, वो नोट्स में बिल्कुल आपको लिखी मिलेगी, बिल्कुल स्टार लगा लगा के बता रखा होगा आपको। ये नोट्स जो थे, इन नोट्स को भी एक बार पढ़ लेना है, पढ़ लेना है, ताकि थोड़ी बहुत चीजें जो ऊपर नीचे हो गई वो सारी की सारी आप बहुत अच्छे से क्लियर कर पाओ। तो ये नोट्स जो है ये बहुत बहुत जरूरी है और इन नोट्स में भी पूरी की पूरी एनसीईआरटी माता जो है वो कवर्ड होगी बिल्कुल। चले भैया, अब सवाल था कि सर हमने रिकॉर्डेड लेक्चर जो था या लाइव लेक्चर था पूरी शिद्दत के साथ लिया, नोट्स जो थे उनको भी रिव्यू कर लिया, अब क्या काम था उसके बाद आपको क्या काम करना है बेटा, उसके बाद हम हर क्लास के बाद आपको दे देंगे डीपीपी। क्या दे देंगे? डीपीपीज देंगे, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम। बेटा हर लेक्चर की डीपीपी होगी और उस डीपीपी में वो क्वेश्चन होंगे जो उस क्लास में सर ने पढ़ाया उससे संबंधित है। आपको डीपीपीज को सोल्व करना है ताकि आप ये पता कर सके कि भाई आज हमने ये लेक्चर पढ़ा, इस लेक्चर से कितना सीखा, कौन सी चीज थी जो आ गई। और डीपीपी में जो क्वेश्चन नहीं आ रहे, जो क्वेश्चन नहीं आ रहे उनको मार्क करना है। मार्क करने से क्या फायदा होगा, आपको आइडिया लग जाएगा कि भैया आज के लेक्चर में डीपीपी में 10 सवाल थे, इन 10 सवाल में से एक सवाल में मुझे दिक्कत हो रही है, तो आप ये पता कर लोगे कि आज के लेक्चर में कौन सा टॉपिक या सब टॉपिक ऐसा था जिसके सवाल में आपको क्या आई, दिक्कत आई। मतलब उसको तो एक बार दोबारा से रिव्यू करने की जरूरत है। चाहे तो आप रिव्यू नोट्स से कर सकते हैं, अगर नोट्स में भी लिखी हुई बात को समझने में कोई दिक्कत है तो लाइव क्लास होती है तो उस लाइव क्लास का भी रिकॉर्डेड लेक्चर आपके एप्लीकेशन पे होता है और रिकॉर्डेड लेक्चर है वो भी आपके पास है। आप तुरंत के तुरंत लेक्चर में उस पॉइंट पे, उस सब टॉपिक पे चले जाइए जहां पे सर ने आपको वो सब टॉपिक एक्सप्लेन किया है, आप वहां से देखिए, वहां से आपका कंसेप्ट क्लियर होगा। दोबारा अपनी डीपीपी आइए और उस सवाल पे टिक कीजिए, साथ ही साथ उस सवाल पे स्टार भी लगा लेना।
ये स्टार लगाना या कोई मार्क करना, ये इस बात को बताएगा कि जब भविष्य में आप दोबारा मान लीजिए इस सवाल से मिलेंगे, इसे सॉल्व करेंगे, तो आपको याद रहेगा कि यार पिछले बार भी इस सवाल में मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था या हो गई थी, तो इस बार थोड़ा संभल के देखना है, हो सकता है मैं दोबारा से कंफ्यूज हो जाऊं या इसको गलत कर दूं। चले, तो आपने पहला काम किया, लेक्चर को देखा, सारे कंसेप्ट समझे, नोट्स पढ़ के एक बार रिकॉल कर लिया, डीपीपीज लगाई, डीपीपीज में आपने अपने किस टॉपिक, किस सब टॉपिक में प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट किया। अब क्या काम करें? अब भाई साहब आपको लग गया कि भैया मेरे लेक्चर सारे के सारे लगातार कवर होते जा रहे हैं, नोट्स भी मैं रिव्यू करता जा रहा हूं, डीपीपीज भी मैं सोल्व करता जा रहा हूं लगातार। अब क्या काम करने हैं? अब अपने पास चौथी चीज आती है, वो आती है क्वेश्चन, क्वेश्चंस प्रैक्टिस। अब आती है अपने पास क्वेश्चन प्रैक्टिस। आप चाहे तो एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन लगा सकते हैं। क्वेश्चन लगाओगे तो कैसे लगाओगे? NCERT based, NCERT based question जहां पे भी आपको मिल जाए वो सारे क्वेश्चंस लगाइए। एनसीईआरटी से बाहर के क्वेश्चन पे माथा फोड़ी करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन लगाएं, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें, पीवाईक्यूज लगाएं। ये PYQs that is previous years question जो पिछले कुछ सालों में पूछे गए हैं, आप उन क्वेश्चंस को लगाएं। तो ये जब ये क्वेश्चन लगाओगे तो आपका कॉन्फिडेंस ऊपर आएगा। क्या आएगा? आपको लगेगा ओ my God, NEET 2000 में आया हुआ क्वेश्चन जो था वो मैंने सोल्व कर दिया। मतलब, मतलब ये था कि भैया NEET में जैसे क्वेश्चन आ रहे हैं मैं आसानी से सोल्व कर पा रहा हूं। 2019 में आया हुआ क्वेश्चन सोल्व कर दिया, 2022 में आया हुआ क्वेश्चन सोल्व कर दिया। तो जब पीवाईक्यूज लगाएंगे तो आपका कॉन्फिडेंस आएगा कि NEET में जैसे क्वेश्चन आते हैं मैं आसानी से सोल्व कर रहा हूं या कर रही हूं। और दूसरे एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन लगाने हैं, ये क्वेश्चन लगाओगे तो आपको बहुत सारी नई नई चीजें सीखने को मिलेगी। और साथ ही साथ हमने बोला जिस भी क्वेश्चन में कंफ्यूजन हो उस पे टिक मार्क कर लेना, आपको ये आइडिया हो जाएगा कि मैंने ये कोई टॉपिक पढ़ा था, इस चैप्टर के कौन से टॉपिक, कौन से सब टॉपिक के क्वेश्चन लगाने में मुझे दिक्कत आ रही है। तो साथ ही साथ आप ये फिल्टर भी करते जाएंगे कि कौन सा सब्जेक्ट था, उसके कौन से चैप्टर के कौन से टॉपिक या सब टॉपिक जो था उसको समझने में मुझे दिक्कत आती है। आपके पास वो सारी की सारी प्रॉब्लम्स का कलेक्शन रहेगा, ताकि फ्यूचर में जब आपको ढूंढना पड़े कि भाई सबसे ज्यादा मुश्किल कौन सी चीज लगती है, तो आपके पास डेटा रहेगा, तुरंत के तुरंत आप उसको रिव्यू कर सकते हैं, उस प्रॉब्लम को रिजोल्व कर सकते हैं। तो ये आपका पैटर्न रहेगा। मैं बार-बार यहां पे कई बार वर्ड लिख चुका हूं, क्या? एनसीईआरटी।
मैं यहां बार बार वर्ड लिख चुका हूं यहां पे एनसीईआरटी और बायोलॉजी में तो एनसीईआरटी माता को बिल्कुल ब्लाइंडली फॉलो करना है। याद रखना, मैं सीधी सी बात बोलूं कि neet के एग्जाम में दोनों के दोनों माताओं का बहुत ध्यान रखना है। एक हमारी माता जिसकी वजह से हमारी एग्जिस्टेंस है, जो हर हाल में हर समय हमें सपोर्ट करती रहती है, उसी की वजह से हम हेल्दी रहते हैं, बिल्कुल फ्रेश माइंड के साथ पढ़ाई कर पाते हैं। और दूसरा एनसीईआरटी माता, जी हां, बायोलॉजी में एनसीईआरटी माता से भी पंगा मत लेना। एनसीईआरटी माता उसे भी ब्लाइंडली फॉलो करना है, उसके ईच एंड एवरी कंसेप्ट को बहुत अच्छे से पढ़ना है, पूरी ईमानदारी के साथ पढ़ना है, ताकि आप neet के एग्जाम में फुल स्कोर कर पाए। तो इन दोनों माताओं का आशीर्वाद बेहद जरूरी है। इसीलिए मैं दो लाइन बोल देता हूं कि लोग कहते हैं कि मंजिल दूर है सफर बहुत है, मंजिल दूर है सफर बहुत है, छोटी सी जिंदगी की फिक्र बहुत है। अरे मार डालती कब की ये दुनिया, पर सुना है मां की दुआओं का असर बहुत है, असर बहुत है। तो बायोलॉजी में एनसीईआरटी माता का भी आशीर्वाद लेना और घर पे अपनी माता का भी आशीर्वाद लेना, इन दोनों के आशीर्वाद से हम बहुत अच्छा स्कोर कर पाएंगे। और neet में तो बायोलॉजी का 50% कंट्रीब्यूशन है, मतलब सिलेक्शन होगा या नहीं होगा ये डिसाइड बायोलॉजी करेगा, ये बायोलॉजी करेगा। तो हल्के में मत लेना। कई बार हम इसको बहुत हल्के में ले जाते हैं, बहुत लाइटली ले जाते हैं, और कई बार जिस चीज को हम बहुत हल्के में ले गए, नजरअंदाज कर जाते हैं, वही हमारे लिए सबसे ज्यादा मुश्किलें खड़ी कर देती है। तो बायोलॉजी को बिल्कुल हल्के में मत लेना, पूरी ईमानदारी के साथ जो तरीका मैंने बताया उसको फॉलो करते हुए पढ़ाई करनी है, तो आपका neet 2025 में सिलेक्शन पक्का है, टॉप रैंक आना पक्का है, आपका ड्रीम मेडिकल कॉलेज में जाना पक्का है, आपके परिवार के और आपके सपनों का साकार होना पक्का है। तो बिल्कुल लगातार पूरी प्लानिंग को फॉलो करते हुए पढ़ते रहिएगा बच्चे। Thank you, thank you very much.